हाय हेलो नमस्ते फ्रेंड्स, आज के Rail Karwaan में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि रेलगाड़ी के भार से पटरियां क्यों नहीं टूटती या मुड़ती। तो आज की पूरी वीडियो इसी के ऊपर होने वाली है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। एक लाइन का उत्तर यह है कि चूंकि लोकोमोटिव का भारी भार railway ट्रैक पर ही वितरित होता है। मान लीजिए कि आपको धातु की छड़ का एक टुकड़ा दिया गया है और बल के माध्यम से इसे तोड़ने या मोड़ने के लिए कहा गया है। आपकी रणनीति क्या होगी? या तो आप उस धातु की छड़ को एक ही फुल क्रम प्रकार की व्यवस्था पर रखें और दोनों तरफ दबाव दें, या आपको उस छड़ को दो फुल क्रम प्रकार की व्यवस्था पर रखना होगा और बीच में बल लगाना होगा। धातु की छड़ क्यों टूटेगी? दोनों अवसरों पर उस धातु की छड़ पर साझा बल या झुकने वाले छड़ के आवेदन के कारण। क्या होता अगर आप उन फुल क्रम प्रकार की व्यवस्थाओं को नहीं करते और धातु की छड़ फर्श पर पड़ी होती? इस स्थिति में धातु की छड़ पर लागू बल पूरी लंबाई में वितरित होगा और वह उस छड़ पर कोई साझा बल या झुकने वाला छड़ नहीं बन पाएगा। परिणाम स्वरूप छड़ नहीं टूटेगी। यह railway ट्रैक है। आप देख सकते हैं कि railway ट्रैक स्लीपरों पर बिछी हुई है। दो स्लीपरों के बीच का अंतर बहुत कम है। यह ऐसा है जैसे बिना किसी अंतर के मिट्टी पर बिछाई गई railway ट्रैक। यह railway ट्रैक के भीतर लोकोमोटिव या कोच के भारी भार से शेयर फोर्स या बॉन्डिंग मोमेंट के उत्पन्न होने को रोकता है। इस प्रकार मिट्टी के माध्यम से railway ट्रैक बिछाने की ये विशेष व्यवस्था ट्रेन के भारी वजन के नीचे रेल के ढहने या मुड़ने से होती है। Railway ट्रैक को ट्रेन और लोकोमोटिव के साथ रखने के लिए railway एक विशेष कृत्रिम आधार का भी उपयोग करता है। यह बहुस्तरीय है और शीर्ष पर बजरी का उपयोग किया जाता है। उम्मीद करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि रेलगाड़ी के भार से पटरियां क्यों नहीं टूटती या मुड़ती। अगर आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।